हर हर महादेव साथियों, यह आपका जेपी सर आप सभी के उज्जवल भविष्य की कामना करता है। साथ ही साथ आशा करता हूँ कि आप सभी लोग स्वस्थ एवं मस्त हो गए। प्यारे साथियों, आज हम विश्व का सबसे बड़ा पुरस्कार Nobel Puraskar 2024 से संबंधित महत्वपूर्ण अपडेट लेकर के आया हूँ। प्यारे साथियों, किसी भी वनडे एग्जाम में नोबेल पुरस्कार से संबंधित एक या दो नंबर के प्रश्न पूछे ही जाते हैं। यदि आप किसी वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण होने वाली है। साथियों, आइए हम नोबेल पुरस्कार से संबंधित महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा करते हैं। सर्वप्रथम डायनामाइट के आविष्कारक अल्फ्रेड नोबेल का जन्म 21 अक्टूबर 1833 ईस्वी में स्टॉकहोम स्वीडन में हुआ था और नोबेल पुरस्कार देने वाली संस्था का नाम है Royal Swedish Academy of Sciences. Royal Swedish Academy of Sciences के द्वारा यह पुरस्कार दिया जाता है और इसकी स्थापना सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में हुई थी। Royal of Swedish Academic Sciences की स्थापना सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में हुई थी। साथियों, डायनामाइट के आविष्कारक अल्फ्रेड नोबेल की मृत्यु 10 दिसंबर अठारह सौ छियानवे ईस्वी को हुई थी और इनके मृत्यु होने के बाद स्वीडन वासियों को अठारह सौ पंचानवे में एक लिखा हुआ वसीयत मिला जिसमें पुरस्कारों के बारे में लिखा था। उनके धन से मिलने वाले वार्षिक ब्याज से मानव कल्याण हेतु निम्नलिखित क्षेत्र निम्नलिखित पांच क्षेत्रों में भौतिक, रसायन, चिकित्सा, साहित्य व शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिए जाने के लिए लिखा था। साथियों, अल्फ्रेड नोबेल विनाशकारक हथियार डायनामाइट के आविष्कार के रूप में जाने जाते हैं। सर्वप्रथम नोबेल पुरस्कार वर्ष 1901 में प्रदान किया गया था। साथियों, आरंभ में यह पुरस्कार पांच क्षेत्रों में दिया जाता था। किस किस क्षेत्र में? साहित्य, शांति, भौतिकी, रसायन व चिकित्सा। साहित्य को लिटरेचर, शांति को पीस, भौतिकी को फिजिक्स, रसायन को केमिस्ट्री और चिकित्सा को मेडिसिन के नाम से भी जाना जाता है। साथियों, इन सभी पांच क्षेत्रों के पुरस्कार की धनराशि Nobel Foundation द्वारा प्रदान की जाती है। इसको ध्यान रखिएगा, इन नोबेल पुरस्कार की धनराशि किस फाउंडेशन के द्वारा प्रदान की जाती है? तो Nobel Foundation द्वारा प्रदान की जाती है। पुरस्कार की धनराशि हर वर्ष जो है बदलती रहती है, कोई निश्चित नहीं होता है। अल्फ्रेड नोबेल की मृत्यु 10 दिसंबर अठारह सौ छियानवे को हुई, अतः प्रत्येक वर्ष इनके मृत्यु के वर्षगांठ पर यह पुरस्कार प्रदान किया जाता है, जिसे नोबेल दिवस के रूप में जाना जाता है। साथियों, यदि आपसे प्रश्न पूछा जाए कि नोबेल दिवस कब मनाया जाता है तो आपका जवाब होगा 10 दिसंबर को नोबेल दिवस के रूप में मनाया जाता है।
साथियों, यह पुरस्कार किसी भी व्यक्ति को मरणोपरांत के बाद नहीं दिया जाता है, लेकिन यदि व्यक्ति का मृत्यु पुरस्कार की घोषणा होने के बाद होती है तो उसे मरणोपरांत बाद भी पुरस्कार प्रदान की जाती है। आप इसका मतलब समझ गए होंगे। किसी भी व्यक्ति को जो है मरणोपरांत के बाद नोबेल पुरस्कार प्रदान नहीं किया जाता है, बशर्ते उसकी यदि अक्टूबर माह में उसके नाम की घोषणा हो चुकी है तो ऐसे व्यक्ति को उसके मृत्यु के बाद भी पुरस्कार प्रदान किया जाता है 10 दिसंबर को। साथियों, वर्ष 2023 में Nobel Foundation द्वारा पुरस्कारों के लिए पुरस्कार राशि को एक मिलियन क्रोनर से बढ़ाकर 11 मिलियन क्रोनर कर दिया गया है। इसको आप ध्यान रखेंगे कि 2023 में Nobel Foundation द्वारा पुरस्कारों के लिए पुरस्कार राशि को एक मिलियन क्रोनर से बढ़ाकर 11 मिलियन क्रोनर कर दिया गया है। नोबेल पुरस्कार स्वरूप हरा सोना चढ़ाया हुआ नोबेल पुरस्कार पदक, एक डिप्लोमा तथा पुरस्कार राशि की पुष्टि करने वाले एक दस्तावेज को शामिल किया जाता है। यह पुरस्कार वर्तमान में छह क्षेत्रों में प्रदान किया जाता था और शुरू में यह जो है पांच क्षेत्रों में प्रदान किया जाता है। तो छठवां सब क्षेत्र जो है वह क्या है? अर्थशास्त्र। उन्नीस सौ सड़सठ में अर्थशास्त्र के क्षेत्र में भी नोबेल पुरस्कार दिए जाने की घोषणा हुई। अर्थशास्त्र के क्षेत्र में घोषणा कब की गई? तो साथियों आपका जवाब होगा उन्नीस सौ सड़सठ में घोषणा की गई थी, उन्नीस सौ अड़सठ में स्थापित किया गया और अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार पहली बार उन्नीस सौ उनहत्तर में प्रदान किया गया। अर्थशास्त्र के क्षेत्र में पहला पुरस्कार उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में प्रदान किया गया था। साथियों, अर्थशास्त्र क्षेत्र की पुरस्कार किसकी? अर्थशास्त्र क्षेत्र की पुरस्कार राशि स्वीडन के केंद्रीय बैंक स्वेरिक्स रिक्स बैंक द्वारा प्रदान किया जाता है। साथियों, इसे अर्थशास्त्र क्षेत्र का दूसरा पुरस्कार भी कहा जा सकता है। इसे स्वेरिक्स रिक्स बैंक पुरस्कार के नाम से भी जाना जाता है। इन सभी पुरस्कारों की घोषणा हर वर्ष अक्टूबर माह में की जाती है और अल्फ्रेड नोबेल की पुण्यतिथि पर 10 दिसंबर को यह जो है प्रदान किया जाता है। साथियों, भौतिकी व रसायन विज्ञान के लिए विजेताओं का चयन स्वीडिश एकेडमी ऑफ साइंसेज द्वारा की जाती है। भौतिक एवं रसायन विज्ञान के विजेताओं की चयन किसके द्वारा की जाती है? तो आपका जवाब होगा स्वीडिश एकेडमी ऑफ साइंसेज द्वारा की जाती है। और शारीरिक या चिकित्सा के लिए विजेताओं का चयन स्टॉकहोम स्थित कारोलिंस्का संस्थान द्वारा किया जाता है। शारीरिक या चिकित्सा चिकित्सा के लिए किसके द्वारा किया जाता है? स्टॉकहोम स्थित कारोलिंस्का संस्थान द्वारा, कारोलिंका संस्थान द्वारा किया जाता है।
साहित्य के लिए स्टॉकहोम स्थित स्वीडिश अकादमी द्वारा चयन किया जाता है। साहित्य के लिए पुरस्कार की घोषणा किसके द्वारा की जाती है? तो स्टॉकहोम स्थित स्वीडिश अकादमी द्वारा चयन किया जाता है। और शांति पुरस्कार हेतु नॉर्वे की संसद की एक समिति द्वारा की जाती है। शांति पुरस्कार की घोषणा किसके द्वारा की जाती है? नॉर्वे की संसद की समिति द्वारा। इसे नॉर्वे की राजधानी ओस्लो में दिया जाता है और शेष सभी पुरस्कार स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में दिए जाते हैं। आइए हम देखते हैं 2024 में नोबेल पुरस्कार किस क्षेत्र में किसे प्राप्त हुआ है। तो साथियों, भौतिकी के क्षेत्र में जॉन हॉपफील्ड को, जो अमेरिका के हैं, और इनको दिया गया है। साथ ही साथ जेफरी हिंटन, इनको भी दिया गया है, ये भी अमेरिका के हैं। दोनों वैज्ञानिक अमेरिका के हैं। इनकी उपलब्धि है, इन्हें जो कृत्रिम तंत्रिका नेटवर्क को प्रशिक्षित करने के लिए जो है यह भौतिक पुरस्कार जो है प्रदान किया गया है। साथियों, दूसरा क्षेत्र है रसायन के क्षेत्र में, केमिस्ट्री के क्षेत्र में। तो रसायन के क्षेत्र में तीन व्यक्तियों का चयन किया गया है, डेविड बेकर अमेरिका और डेमिस हसाबिस ब्रिटेन और जॉन एम जम्पर अमेरिका। इनकी उपलब्धि है, इस पुरस्कार का आधा भाग डेविड बेकर को प्राप्त हुआ, जिनके द्वारा एक नई प्रोटीन का निर्माण किया गया है। यह दवा व वैक्सीन बनाने में मदद करती है। वहीं पुरस्कार का दूसरा भाग डेमिस और जम्पर को मिला, जिन्होंने एआई मॉडल बनाया जिसे कॉम्प्लेक्स प्रोटीन की संरचना को समझाने में मदद की है। इस प्रकार से यह रसायन क्षेत्र के पुरस्कारों की मैंने बात की। अगला है चिकित्सा के क्षेत्र में। चिकित्सा के क्षेत्र में यानी मेडिसिन के क्षेत्र में, मेडिसिन के क्षेत्र में दो व्यक्तियों को, दो वैज्ञानिकों का चयन किया गया है। विक्टर एम्ब्रोस अमेरिका के निवासी हैं, गैरी रुवकुन यह भी अमेरिका के निवासी हैं। इनकी उपलब्धि है, इन्हें माइक्रो आरएनए की खोज व पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन जीव विनियमन में योगदान हेतु रसायन का नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ है। यह 10 दिसंबर को प्रदान किया जाएगा। साथियों, साहित्य के क्षेत्र में हान कांग को दिया गया है, ये दक्षिण कोरिया की हैं। साहित्य के क्षेत्र का पुरस्कार जो है दक्षिण कोरिया की लेखिका हान कांग को दिया गया है। इनकी उपलब्धि है, यह पुरस्कार दक्षिण कोरियाई लेखिका हान कांग को उनकी प्रसिद्ध काव्य गद्य के लिए दिया जाएगा, जो ऐतिहासिक आघातों का सामना करता है तथा मानव जीवन की नाजुकता को उजागर करता है। इनकी प्रमुख कृतियां हैं साहित्य और समाज, योर कोल्ड हैंड्स, साहित्य और समाज, योर कोल्ड हैंड्स आदि इनकी प्रमुख कृतियां हैं।
शांति के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार निहोन हिडानक्यो को प्रदान किया गया है। यह एक जापानी संगठन है। इनकी उपलब्धि है, यह पुरस्कार जापानी संगठन निहोन हिडानक्यो को 1945 में हिरोशिमा व नागासाकी के परमाणु बमबारी से बचे लोगों द्वारा सहायता प्राप्त परमाणु हथियारों के खिलाफ उनकी सक्रियता के लिए प्रदान की जाएगी, अर्थात परमाणु हमला दोबारा न हो। अगला पुरस्कार अर्थशास्त्र के क्षेत्र में। साथियों, अर्थशास्त्र के क्षेत्र में तीन वैज्ञानिकों का, तीन अर्थशास्त्रियों का नाम का चयन किया गया है, जो Simon Johnson, Daron Acemoglu, James Robinson ये अमेरिका के निवासी हैं। इनका उद्देश्य था, इन्होंने बताया कि जो गरीब देश कई सालों की तरक्की करने के बावजूद भी अमीर देशों की तरह विकसित नहीं हो सके थे। इस प्रकार से अर्थशास्त्र के क्षेत्र में तीन अर्थशास्त्रियों को पुरस्कार प्रदान किया गया। साथियों, 2024 के सभी नोबेल विजेताओं को याद करने का एक सरल ट्रिक देखते हैं, जिससे कि आपको यह नाम याद हो जाए, परीक्षा में आप इन्हें जो है आसानी से इनको पहचान सकें। हमारा ट्रिक है साहित्य पढ़ने के लिए दल्लू कोयरी हांगकांग गए। साहित्य पढ़ने के लिए दल्लू कोयरी हांगकांग गए, आपको याद हो जाएगा। तो साथियों, साहित्य का तात्पर्य साहित्य के क्षेत्र से है और दल्लू कोयरी, दल्लू में पहला शब्द अक्षर द आया है तो द का मतलब दक्षिण, फिर दक्षिण, और कोयरी का मतलब कोरिया, दक्षिण कोरिया। हांगकांग गए तो हांगकांग का तात्पर्य हो गया हांगकांग से। आइए अब हम भौतिक पुरस्कार के याद करने का ट्रिक देखते हैं। तो भौतिक पुरस्कार जो है John Hopfield, Geoffrey Hinton America के वैज्ञानिकों को प्रदान किया गया। ट्रिक है अमेरिकी मशीन में जान, अमेरिकी मशीन में जान भौतिकी की आशावाद को फ्री हिट कर गई। तो अमेरिकी तर्क से तात्पर्य हमारा हो गया अमेरिका के लोगों को दिया गया, भौतिकी से समझ गए आप भौतिकी क्षेत्र, और जान, जान मीन्स जान, आशावाद को इंग्लिश में कहते हैं होप, होप। तो आशावाद हमारा हो गया John Hope. Free hit Jeffrey Hit, free hit का मतलब हो गया जेफरी हिट से। हमारा रसायन का पुरस्कार तीन वैज्ञानिकों को दिया गया है, David Baker, Demis Hassabis, John M Jumper को। तो इसका हमारा ट्रिक है, बेकर अपने बेकरी में रसायन का कमाल देखकर हंस हंसकर जंप करने लगा। तो बेकर का मतलब हो गया डेविड बेकर से, और बेकर जो होता है, जो अपने बेकरी में जो है उसने क्या किया, रसायन का उपयोग किया और उसका कमाल देखकर वह हंस हंस कर जंप करने लगा। तो हंस हंस के मतलब हो गया हंसबिस, और जंप का मतलब होगा जॉन एंड जंपर।
हमारा अगला पुरस्कार है चिकित्सा का पुरस्कार। इसमें दो लोगों को दिया गया है, विक्टर एम्ब्रोस को और गेरी रुवकुन को, जो अमेरिका के निवासी हैं। तो साथियों, ट्रिक है, अमेरिकी गोरों की विक्ट्री मेडिसिन के खाने से नहीं होती। अमेरिकी गोरों की विक्ट्री मेडिसिन के खाने से नहीं होती है। तो साथियों, इसका तात्पर्य हो गया गोरों, गोरों का मतलब गेरी से हो गया, और विक्ट्री, विक्ट्री मीन्स विजय, तो विक्टर एम्ब्रोस से हो गया। विक्ट्री का मतलब विक्टर एम्ब्रोस और अमेरिका के हो गए। साथियों, हमारा अगला पुरस्कार है शांति का पुरस्कार। शांति का नोबेल पुरस्कार जापानी संगठन निहोन हिडांक्यो को दिया गया है। इसका ट्रिक है, जापानी संगठन सबको शांति से निहारे। तो इसका बहुत ही सरल है, जापानी संगठन आप समझ जाएंगे, जापानी संगठन है जिसका नाम है निहारे। निहारे का तात्पर्य है निहा, निहो से। तो शांति, शांति का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया है? जापानी संगठन और निहोन हिडांक्यो को। हमारा अगला पुरस्कार है अर्थशास्त्र क्षेत्र का पुरस्कार। साथियों, अर्थशास्त्र क्षेत्र का पुरस्कार तीन प्रमुख अर्थशास्त्रियों को प्रदान किया गया है, Daron Acemoglu, Simon Johnson, James Robinson. Trick है, धनवान व्यक्ति ऐश करते हुए अपने रवि जैसे सन को जॉनसन पाउडर लगाना नहीं भूलता। तो धनवान का तात्पर्य हो गया अर्थशास्त्र से, ऐश, ऐश हो गया एसमोग्लू, और रवि जैसे सन, रवि जैसे सन हो गया रॉबिन्सन, और साइमन जॉनसन को जॉनसन पाउडर से। तो जॉनसन पाउडर का ब्रांड कौन है? अमेरिका। जय हिंद।